नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa हेल्थ चैनल में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, बहुत सारे लोग जो आज की तिथि में शुगर से पीड़ित हो चुके हैं और शुगर जो है वो किसी भी व्यक्ति को, बच्चे को जो होती है वो बीस प्रकार होते हैं इसके। और जैसे बीस प्रकार की शुगर हमारे शरीर के अंदर होती है, लेकिन इसके बाद जो एक बड़ी मेजर बात है वो शुगर के तीन प्रकार के मरीज होते हैं। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, ये आज तक किसी भी व्यक्ति ने, बहुत सारे लोग मेरे से जो अष्टांग योग करते हैं, योगाभ्यास करते हैं, अच्छा उनका खान पान है, कभी उन्होंने कोई दुर्व्यसन नहीं किया है, लेकिन वो भी आज तक यही कहते हैं कि हमें ये बीमारी लगी तो लगी कैसे। हम योग भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, समय से उठते हैं, समय से खाते हैं, समय से पी, मतलब सब कुछ करते हैं, हल्का भोजन, सुपाच्य भोजन लेते हैं, लेकिन ये बीमारी कैसे लगी? तो दोस्तों ये बहुत बड़ा प्रश्न है। दोस्तों, मैं जैसा कि मैंने बताया कि शुगर के तीन प्रकार के मरीज हैं और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं जो आज तक किसी भी माई के लाल ने ऐसी खोज नहीं की है जो मैं आज आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। लेकिन इससे पहले दोस्तों, कुछ कमेंटकारी लोगों ने जो कमेंट करते हैं, दो के कमेंट मैंने पढ़े थे, तो किसी ने कहा था कि इस वैद्य को भगवान करे शुगर भी हो जाए और बीपी भी हो जाए। मैं बहुत कदर करूँगा इस कमेंट की। दोस्तों, हम तो सभी के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं कि सभी सुखी रहें और सभी का भला हो। और कुछ महाशय ऐसे ऐसे हमारे लिए कमेंट लिख देते हैं, लेकिन खैर हमें कुछ चीज़ इन चीज़ों का असर नहीं होता है। दोस्तों, जिस प्रकार हम हैं, हजारों लोग, कुछ लोग हमारे लिए अच्छा लिखते हैं, कुछ लोग बहुत बुरा लिखते हैं, गालियाँ देते हैं।
तो दोस्तों, ना जाने कितनी हम गालियाँ सुनते हैं और अगर हम जैसे लोग अगर यूट्यूब के ऊपर वीडियो डालते हैं या आ गए हैं तो अगर इस चैनल के माध्यम से आपसे ना जुड़े होते तो शायद हमें इतनी गालियाँ नहीं सुननी पड़ती। लेकिन ये भी हमारा एक हृदय है कि हम इन चीज़ों को सहते हैं और हम टस से मस नहीं होते, क्योंकि हमें आगे बढ़ना है, हमें अपना कार्य करना है। किसी भाई ने ये कमेंट किया था कि ये चैनल के माध्यम से बिजनेस चलाते हैं और ऐसे लोगों से बचें। बिल्कुल बचना चाहिए दोस्तों। मैं साफ कहता हूँ कि हमसे आपको बचना चाहिए, हम जैसे बिजनेसमैनों से। दोस्तों, मैं बहुत बड़ा बिजनेसमैन नहीं हूँ। जो कोई मुझसे कभी दवाई मंगा लेता है, जिनसे नहीं बनती है, मैं उन्हीं को दवाई देता हूँ। मैंने कभी किसी को फोर्स नहीं किया कि हमारे से दवाई लो। किसी की इच्छा है लेनी है तो ले ले, नहीं लेनी नहीं तो, तो हम तो किसी को कहते नहीं हैं। पर चलिए, दवाई के बात अलग है, लेकिन आज मैं आपको ये जो मैंने तीन प्रकार के मरीजों के बारे में कहा, ये भी बताने जा रहा हूँ। और आपने शुगर से किस तरह थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे इस रोग से निजात पानी है, इसके बारे में भी मैं बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आपने ये मेरा एक्सपीरियंस है। एक्सपीरियंस दोस्तों घर बैठ के नहीं होता है, एक्सपीरियंस होता है मरीजों को देख करके, मरीजों को छू करके, उसकी बाजू देखकर, नाड़ी देख करके, उसका पेट देख करके, तब एक्सपीरियंस होता है। ऐसे नहीं कि पेशेंट जो है वो कम से कम पाँच फीट दूरी पर है, वहीं से बात, हाँ जी मेरे को शुगर है, यहीं से ट्रीटमेंट बता दीजिए, वैसा नहीं होता है। मेरा कहने का मतलब है कि एक्सपीरियंस जो होता है वो पेशेंट को देखकर ही होता है, और वही एक्सपीरियंस मैं आज आपके साथ शेयर करना जा रहा हूँ। देखिए, मैं आपको एक जनरली तौर पर कहना हूँ, कह रहा हूँ, एक कब्ज वाला पेशेंट होता है। बहुत सारे ऐसे रोगी हैं कि जिनको पहले धीरे धीरे कब्ज रहना शुरू होती है। एक पेशेंट ऐसा होता है, उसके पेट में गैस अफारा होना शुरू हो जाता है। इसके बाद अगला नंबर आता है, बहुत सारे लोगों के पेट में जैसे जलन होती है, खट्टी डकारें आती हैं, तो समझ लीजिए इंडिकेशन है एक। दोस्तों, ये बहुत बड़ा संकेत है शुगर को होने के लिए, और आप इसको इनिशियल स्टेज पे, शुरुआती स्टेज में भी कवर कर सकते हैं।
और जिस प्रकार कुछ लोग बोलते हैं बहुत लंबा बोलता है, अरे भाई मैं लंबा ज़रूर बोलता हूँ आपको समझाने के लिए, अदरवाइज मैं दो मिनट में वीडियो ख़त्म कर दूंगा, आपको किसी बात का बेसिक चीज़ का पता नहीं चलेगा। तो हाँ, मेरे को याद आ गया जिस भाई ने मेरे को कमेंट किया था कि आपको शुगर हो जाए, आपको भगवान करे बीपी हो जाए। दोस्तों बहुत अच्छी <laughs> मैंने जवाब मेरे भूल गया था कि क्या जवाब दूं, लेकिन अभी थोड़ा मुझे याद आ गया। ऐसे एक पुरानी कहावत है पंजाबी और हिमाचली भाषा में कि ਵੈਦ ਉਹ ਮਰ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਦਵਾਈ ਨਾ ਦੇਵੇ, ਵਕੀਲ ਉਹ ਮਰ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੀ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਸਹੀ ਸਲਾਹ ਨਾ ਦੇਵੇ, ਤੇ ਮਰੀਜ਼ ਵੀ ਉਹ ਮਰ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਾ करे। ये दोस्तों ये पुरानी कहावत है ये। चलिए अब बात चली है कब्ज के ऊपर, तो ये अनिशियल स्टेज होती है। लेकिन अब आपको शुगर हो गई इन कारणों से, तीन प्रकार की मैंने बताया कि तीन प्रकार के शुगर के मरीजों में, यानी कि तीन प्रकार से आदमी को दिक्कत होती है। कब्ज वाला पेशेंट होता है दोस्तों, कब्ज वाले पेशेंट के जो कारण होता है वो क्या होता है, उसकी जो जैसे हमारे नवल है, नाभि है, उसकी जो धड़कन है वो सेंटर में नहीं होती है, वो आपका जो लेफ्ट साइड है उस तरफ खिसकी होती है। आप समझ लीजिए कि ये केंद्र बिंदु बन चुका है और उस जिस आदमी की भी नाभि जो है वो लेफ्ट साइड में गई है तो समझ लीजिए इस आदमी को कब्ज है और इस चीज़ को आपने छुटकारा पाना है। कैसे? ऐसे व्यक्ति रात को दो तीन बूंदें सरसों की तेल की ज़रूर डालें। दोस्तों सरसों की तेल की बूंदें ज़रूर डालें या घी की बूंदें, देसी घी की, ताकि आपकी जो नवल है वो अपने सेंटर पॉइंट में आ जाए। आपका जो धीरे धीरे का कब्ज है, बहुत सारे लोग बोलते हैं हम ये चूर्ण खाते हैं वो चूर्ण खाते हैं, आप पूरे दुनिया भर के चूर्ण खा लीजिए, जब तक आपकी जो नाभि है वो सेंटर में नहीं आएगी, लेफ्ट साइड नहीं छोड़ेगी, तब तक आपकी कब्ज नहीं जाएगी, क्योंकि आपने जड़ नहीं पकड़ी है और हम आपको जड़ जो है पकड़ाना चाहते हैं। तो एक तो ये मरीज हो गया। दूसरे मरीज आपने इस तरह के देखे होंगे और जो कब्ज वाले पेशेंट होते हैं उनके जो नाभि वाला एरिया होता है वो सख्त होता है, यानी कि हार्ड होता है। और दूसरे जो पेशेंट हैं कुछ एक, उनका पेट ऑटोमेटिकली नरम होता है, लेकिन नाभि को अगर आप दबाएंगे तो वो भी उनकी नाभि की जो धड़कन है वो काफ़ी नीचे होगी। ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। और उनका पेट भी नरम होगा, पेट भी नरम होगा, लेकिन शुगर जरूर होगी।
अब तीसरा किस्म के इस हिसाब के पेशेंट आते हैं, होते हैं कि जिनकी नाभि जो है वो ऊपर की तरफ चढ़ी होती है और जब भी वो खा पी लेते हैं, जैसे रोटी खाते हैं, तो वो उनका भोजन जो है ऊपर अटक जाता है और कुछ समय के उपरांत, जैसे कुछ देरी के बाद, आपने ये भी देखा होगा कि ऐसे रोगियों को जैसे सुबह कुछ खा लिया, लेकिन दोपहर के टाइम अगर उनको खाना को मतलब कुछ खाने को नहीं मिला तो वो हताहत हो जाते हैं, इवन उनको कई बार चक्कर भी आ जाते हैं। इस बात को आप बारीकी से लीजिए, मैं बहुत ही डीपली आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने पिछला एक वीडियो भी डाला था नाड़ी के ऊपर, आप कैसे नाड़ी देख सकते हैं, तकिए वाला वीडियो भी आपको एक्सपीरियंस करके मैंने डाला था। कुछ लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों ने नहीं देखा होगा। ये जो चीज़ें हैं, ये जो मैंने आपको तीन वजह बताई या तीन प्रकार के रोगी बताए दोस्तों, हमारे जैसे पुराने ज़माने में कहते थे ये हाजमा शब्द जो है, हाँ हाजमा ख़राब हो गया है। हिंदी में ये उर्दू का शब्द है हाजमा, और हिंदी में इसे पाचन तंत्र कहते हैं और इंग्लिश में इसे डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। अब ये कैसे बिगड़ा, ये बहुत बड़ा प्रश्न है दोस्तों, कैसे बिगड़ गया। कुछ पाचक रस जो हैं हमारी बॉडी के अंदर या हमारे एसिड हैं, वो प्रॉपरली ठीक ढंग से सिक्रीट नहीं होते हैं। जिस प्रकार देखिए, मैं आपको उदाहरण देता हूँ, अगर आप कोई भी दाल सब्जी बना रहे हैं, उसमें आप नमक तीखा तीखा कर लीजिए, बिल्कुल तीखा, और हल्दी कम कर दीजिए, कोई दूसरी चीज़ कम कर दीजिए, तो क्या होगा, आपकी जो दाल सब्जी है वो बिल्कुल एकदम से बेकार हो गई। अगर आपने नमक ठीक रख दिया, उधर से मिर्ची तेज़ डाल दी या हल्दी तेज़ डाल दी, तो सब्जी आपकी कड़वी भी हो जाएगी, आपकी जो मिर्ची है वो भी तेज़ हो जाएगी। मतलब कहने का ये है कि आपके जो अंदर पाचन तंत्र है वो बिगड़ चुका है, यानी कि जो चीज़ें हमारे जितना लेवल में चाहिए, जो पाचक रस हैं, पाचक जिनको हम जूस भी कहते हैं, वो प्रॉपरली बराबर मात्रा में जितना हमारे शरीर के अंदर चाहिए उतना नहीं निकलते हैं, यानी कि वो अनबैलेंस हो चुके हैं। अनबैलेंस कैसे हुए? वो आपके खान का पान के ऊपर हुए, आपके जो सोच है कि लोग टेंशन की वजह से शुगर हो जाती है। बाकी मेन तो इसमें जैसे बात पित्त है, जब बिगड़ जाता है तो हमारा पाचन तंत्र बिगड़ जाता है। तो इस पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए मैं बहुत ही एक छोटा सा नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ, लेकिन इसके पीछे बहुत सारे लोग जो हैं, जैसे आप सोचते होंगे कि मैं मेथी, करेला, ये वो, इनका विरोध क्यों करता हूँ, क्योंकि ये आपके सिर्फ शुगर लेवल को ही डाउन करेंगी, आपके पाचन तंत्र को ठीक नहीं करेंगी। और एक और चीज़ कहूँगा कि जैसे आप कभी भी दाल सब्जी बना रहे हैं, बहुत सारे लोग जो हैं बहुत ज़्यादा टमाटर डालते हैं, बहुत ज़्यादा प्याज डालते हैं, बहुत सारा अदरक डालते हैं। वो एक सामान्य मात्रा में होना चाहिए, अदरवाइज ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बिगाड़ देते हैं। और आज मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको खाने से पहले क्या लेना है, खाने के बाद क्या आपने करना है। तो दोस्तों ये जो चीज़ें हैं, जैसे आप मेथी ये वो खाते हैं तो हालांकि आपके जो पेट में गर्मी है और ज़्यादा कर देंगे, कुछ शुगर लेवल तो कम होगा लेकिन कुछ दिनों के बाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं पहले एक चीज़ से चलता हूँ कि आपने क्या करना है। कोई भी शुगर पेशेंट है तो एक जो डाइजेस्टिव सिस्टम को आपने कैसे मेंटेन करना है। दोस्तों कब्ज़ के लिए अलग दवाइयाँ होती हैं, अजीर्ण रोग जिसको बोलते हैं, इंडाइजेशन जिसको कहते हैं, और जो हमारे हाजमे को दुरुस्त करती है चीज़ें, वो अलग चीज़ें होती हैं। तो आपने क्या करना है, कड़ी पत्ता सभी लोग जानते हैं, कड़ी पत्ता लगभग पूरी दुनिया जानती है। आपने कड़ी पत्ता लेना है और उसको आपने छाया में सुखा करके रख लेना है। और वो कितना होना चाहिए, मान लिया अगर आपके पास 200 ग्राम सूखा अंदर सुखाया हुआ हो कड़ी पत्ता छाया में, अगर 200 ग्राम आपके पास वो कड़ी पत्ता हो गया सूखा, तो उसके अंदर आप सौ ग्राम काला जीरा, दोस्तों काला जीरा जो है, कड़ी पत्ता और काला जीरा बहुत ज़्यादा डाइजेस्टिव है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करते हैं। दूसरे नंबर पर आता है आपका सफ़ेद जीरा, काला जीरा, सफ़ेद जीरा, कड़ी पत्ता। और जैसा मैंने बताया कि कड़ी पत्ता 200 ग्राम, 100 ग्राम काला जीरा और सफ़ेद जीरा भी 100 ग्राम ही बराबर। और आपने फिर कम से कम कितना हो गया आपके पास, 200, 300, 400 ग्राम हो गया। अब 400 ग्राम के अंदर आपने कम से कम 30 ग्राम आपने बढ़िया वाला हींग लेना है, जो कम से कम 130-40 रुपये तोला होता है। उसको आपने भून लेना है अच्छी तरह, तवे के ऊपर उसको आपने भून लेना है। भून करके आपने उसका पाउडर करना है। फिर उसके बाद आपने थोड़ा सा उसके अंदर सेंधा नमक डालना है, वो आपके स्वाद अनुसार होना चाहिए।
अगर डाल सकते हैं तो वो भी आप उसके अंदर कम से कम 50 ग्राम डाल सकते हैं या 30-40 ग्राम उसको आप डाल दीजिए। और इन सारी चीज़ों को बढ़िया करके पीस करके एक डिब्बे में बंद कर दीजिए। 20-30 ग्राम सेंधा नमक बहुत है। अगर 30 ग्राम आपने हींग लिया तो 30 ग्राम ही मेरे हिसाब से सेंधा नमक सफिशेंट होगा। अगर कोई भी व्यक्ति आधा चम्मच सुबह शाम इसको लेता है तो धीरे धीरे ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करने लगेगा, आपको भूख भी लगेगी। और आपने खाना खाने से पहले क्या लेना है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है दोस्तों। आपने खाना खाने से पहले क्या लेना है, अदरक बहुत सारे लोग जानते हैं, सभी लोग जानते हैं। अदरक को आपने, जैसे आपके पास अदरक है, सेंधा नमक, आपने इन दोनों चीज़ों को पीस लेना है। और जब भी आप खाना खाने बैठें तो आपने एक या दो चुटकी उसको खाना है। उसके बाद आपने खाना शुरू करना है। भोजन के अंत में, जैसे आप ढाबों के ऊपर जाते हैं, खाना खाने के बाद उन्होंने वहाँ पे चीनी और वहाँ पे धान सोया रखा होता है, मीठी सौंफ भी उसको कहते हैं। तो आप चीनी का सेवन ना करके आपने वो मीठी सौंफ लेनी है और थोड़ा सा थोड़ा सा गुड़ गुड़ इतना आप ले सकते हैं कि जितना हमारा एक चने का दाना होता है उतना सा, और मीठी सौंफ। ये भोजन के आप बाद खाइए, आपका खाना जो है जल्दी डाइजेस्ट होगा, आपके लीवर में जो भी गर्मी है बढ़ी हुई वो सब ठीक आएगी। तो दोस्तों इस प्रकार जो है, हालांकि कुछ बातें रह गई इस वीडियो के अंदर, वो अगले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हमारा जो शुगर लेवल है वो बढ़ जाता है। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।